पचास हज़ार डॉलर पे भी bitcoin खरीदा, चालीस पे भी खरीदा और तीस हज़ार डॉलर पे भी bitcoin खरीदा, लेकिन ये लगातार गिरता जा रहा है। तो डिप बाय करते करते इट कीप्स Dipping, इसका क्या इलाज है? आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि bear market की डिप बाइंग स्ट्रैटेजी में आप क्या चेंजेस ला सकते हैं अपनी एंड कैसे एक्सपर्ट्स जैसे वॉरेन बफे इन स्ट्रैटेजीज को यूज़ करते हैं। साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे कि क्रिप्टो मार्केट का आज क्या हाल है, वर्ल्ड मार्केट्स किस तरीके से खुले हैं and upcoming S and P five hundred की जो ओपनिंग होने वाली है वो किस तरीके से होगी एंड उसका क्रिप्टो पे क्या इफेक्ट होने वाला है। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर आप नए हैं यहाँ पे। चलते हैं charts की साइड। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bitcoin के चार्ट की साइड से। एंड bitcoin का चार्ट अगर आप देख रहे हो तो ऑलमोस्ट अनचेंज्ड है कल से। अगर हम डेली का चेंज देखें आज का, ऑलमोस्ट वन परसेंट से भी कम चेंज हुआ है। एंड ओवरऑल हमें यहाँ से क्या देखने को मिल रहा है कि मार्केट्स किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं क्योंकि वॉल्यूम भी लगातार नीचे जा रही है। एंड यहाँ पे बहुत जल्दी जीडीपी के नंबर्स आने वाले हैं, यूएस के प्रोजेक्टेड नंबर्स आने वाले हैं, तो, तो मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा सब उसी का वेट कर रहे हैं। अगर हम देखें रिलीज शेड्यूल को तो हमारे पास जून ट्वेंटी नाइन्थ को है सबसे बड़ी चीज़, जो कि एट थर्टी ए एम सुबह सुबह, मतलब कि इंडिया के टाइम के हिसाब से सात बजे के आसपास यहाँ पे रिलीज़ होने वाले हैं GDP by industry and corporate profits, मतलब जो सेकंड क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं वो यहाँ पे आने वाले हैं। इसके बाद जून थर्टी को भी कुछ इवेंट्स हैं, जून जुलाई सिक्स को भी है। एंड जो हमारे ऑफिशियल जीडीपी नंबर्स हैं वो एंड ऑफ द क्वार्टर में आने वाले हैं। सेकंड क्वार्टर के जीडीपी नंबर्स जुलाई 28 को आने वाले हैं। तो मार्केट्स यहाँ से स्टार्ट करेंगे वेट करना, जून 29 से उन्हें थोड़ा बहुत आइडिया आ जाएगा एंड उस हिसाब से वो खुद को एडजस्ट कर लेंगे। तो मेक श्योर कि आप उस वॉलेटिलिटी के लिए तैयार हो। अगर आपने शॉर्ट लिया है, अगर आपने लॉन्ग लिया है तो उन दोनों को आप मैनेज कर पाओ। अगर अभी हम एस एन पी फाइव हंड्रेड की परफॉर्मेंस देखेंगे तो कुछ खास नहीं हुआ कल, मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया फिर नीचे जाना स्टार्ट किया, इसने कंटिन्यू किया एंड यहाँ पे एक ही रिवर्सल पॉइंट बना रहा है, लेकिन आई डोंट थिंक यहाँ से रिवर्सल होने वाला है। रीज़न क्या है इसका कि यूएस के मार्केट्स तो अभी खुले नहीं है, लेकिन बाकी सारे मार्केट्स यहाँ पे ओपन हुए हैं एंड आप देख रहे हो कि almost all of them are opening in green. हमें बस यहाँ पे ताइवान में थोड़ा रेड देखने को मिला, चाइना के सारे के सारे इंडेक्सेस हमें थोड़े थोड़े रेड देखने को मिले हैं, बाकी most of them are green. And US की अगर हम मेन मेन हेडलाइंस देखें इस टाइम पे, प्री मार्केट में मिक्स रिएक्शन है। नाइकी का स्टॉक गिरा है, लेकिन Morgan Stanley, Goldman Sachs, Wells Fargo, इन सब के स्टॉक्स थोड़े बड़े हैं एंड ये बहुत बड़े प्लेयर हैं मार्केट के। दैट इज़ वाई इनका स्टॉक अगर थोड़ा सा भी ऊपर होता है तो हमें एस एन पी फाइव हंड्रेड में उसका असर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा चांस है कि एस एन पी फाइव हंड्रेड यहाँ पे ऊपर की साइड खुलेगा and that will affect crypto similarly and crypto में भी थोड़ा सा अपसाइड हमें देखने को मिल सकता है। तो एक शॉर्ट टर्म ट्रेड अगर आपको ख-, खोलना है लॉन्ग का तो आप यहाँ पे ओपन कर सकते हो। यहाँ से हम प्री मार्केट कंडीशंस रिसर्च करके पता लगा सकते हैं। Now let's talk about some news in the market. सबसे पहली है रॉबिनहुड के शेयर्स यहाँ पे सर्च करें, मतलब ऊपर जाने स्टार्ट हुए हैं, क्योंकि ऐसा बात चल रहा है कि F T X is going to acquire Robinhood, although S B F जो कि एफ टी एक्स के सी ई ओ हैं उन्होंने बोला है कि हम बस बातें कर रहे हैं, there is nothing concrete yet, यहाँ पे कुछ कॉन्क्रीट नहीं है। तो यहाँ पे रॉबिनहुड की साइड से भी थोड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है जो कि हमें ओवरऑल यूएस stock markets पे असर दिखाएगी। तो ये तो था मार्केट का हाल है, मार्केट में क्या न्यूज़ चल रही है, क्या एक्सपेक्टेड मूवमेंट्स हो सकती है। लेकिन अब बात करते हैं उस चीज़ की जिसके लिए आप यहाँ पे आए हैं, वो है बाइंग द डिप स्ट्रैटेजी। ठीक है, हमने पहले भी डिस्कस कर रखी है अलग अलग टाइप की buying the dip strategies and her market में हर स्ट्रैटेजी वर्क नहीं करती है। लेकिन हम यहाँ पे फोकस करेंगे कि जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं जैसे वॉरेन बफे हैं, वैसे इन्वेस्टर्स कैसे इस स्ट्रैटेजी को एम्प्लॉय करते हैं। एंड 2008 2010 के जो एरा है जहाँ पे हमने मार्केट को गिरता हुआ देखा था, वहाँ पे इन स्ट्रैटेजीज़ को यूज़ करके उन्होंने बहुत इंसेन प्रॉफिट्स बनाए हैं। तो इन स्ट्रैटेजीज़ में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें देखना है कि टाइम पीरियड को हम मैनेज करते हुए चलें। अब क्रिप्टो में हमें पता है कि ऑल टाइम हाई के बाद जो bear market आता है वो रफली दो साल चलता है। तो, तो कितने भी यूट्यूबर्स आपसे बोलेंगे कि 2022 के एंड तक हम bitcoin को ऑल टाइम हाई बनाता हुआ देखेंगे, तो आप उसको थोड़ा सा डाउट के साथ रखें। ऐसा नहीं है कि आप लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दें। Make sure to follow a D C A strategy. अपनी डी सी ए स्ट्रैटेजी आप मेंटेन रखें। आप जितना डी सी ए कर सकते हो, आप सबके बस के नहीं है कि वो हर दिन हज़ार रुपये का डी सी ए करे या हर महीने पचास हज़ार का डी सी ए करे। आप जितना अफोर्ड कर सकते हो उस हिसाब से डी सी ए करो। अब डी सी ए करना भी एक रिस्की चीज़ हो सकती है क्योंकि काफ़ी सारे लोग डी सी ए कर रहे होंगे ऐसी cryptocurrencies में या ऐसे stocks में जिनकी रिकवरी अभी गारंटीड नहीं है, जिनका पक्का नहीं है कि रिकवर करेंगे या नहीं करेंगे। That is where ninety percent of the people fail. अगर आपने किसी चीज़ में इन्वेस्ट कर रखा है, चाहे वो स्टॉक हो या क्रिप्टो हो, बट उसके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग नहीं है, बट आप सोच रहे हो कि यार ये हज़ार रुपये का स्टॉक था, अब सौ रुपये का मिल रहा है, तो अब मैं इस पर इन्वेस्ट करूँगा ही करूँगा क्योंकि ये बहुत सस्ता है। आपको एंकर नहीं होना है उसके रिसेंट प्राइसेस से, एंकरिंग बायस अपने अंदर नहीं लेके आनी है। आपको देखना है कि फंडामेंटल्स कैसे हैं कंपनी के, क्या इस कंपनी के पास लेवरेज है, क्या इनके पास लोन है, क्योंकि अगर लोन होता है किसी भी cryptocurrency या फिर किसी भी कंपनी से तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा वॉलेटाइल मूव आ सकता है। जैसे कि हमने अभी एग्जांपल्स देखे, सेल्सियस के प्लेटफॉर्म के साथ हुआ, यूएसटी के साथ हुआ, इन सब में लेवरेज हेवीली इन्वॉल्व थी एंड दैट इज वाई आपको लेवरेज से थोड़ा सा दूर रहना है। अनदर टिप जो उन्होंने हमें दी है वो है कि आप मीडिया पे ट्रस्ट मत करो। आप सोशल मीडिया या फिर आपका सी एन बी सी जैसी मीडिया कंपनीज जिनमें आपके एनालिस्ट आते हैं, आपको बताते हैं कि मार्केट का क्या हाल है, उन पे आप भरोसा मत करो। क्योंकि अगर हमें रीसेंट से रीसेंट एग्जांपल देखें तो 2008 के मेगा फ्लैश क्रैश से पहले भी ये एनालिस्ट बोल रहे थे कि मार्केट अब बॉटम बना चुका है, अब आप बाय करना स्टार्ट कर लो, लेकिन हमें पता है कि उसके बाद क्या हुआ। तो इन सब पे मत भरोसा करो, अपनी खुद की रिसर्च करो एंड उसके हिसाब से चलो। अनदर टिप जो हमें बताई गई है वो ये है कि आप पैरानॉइड हो जाओ, मतलब कि आप डर के रहो। आप ये एक्सपेक्ट कर लो कि जिस चीज़ पे आपने इन्वेस्ट करा है वो ज़ीरो जाने वाली है।
There is no other way because जितना पैरानॉइड होते हो उतना डीपली आप रिसर्च करते हो। किसी भी चीज़ से इमोशनल अटैचमेंट मत लो। फॉर एग्जाम्पल काफ़ी सारे लोग शीबा इनू को लेके बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में है, लेकिन बहुत कम लोग उसको लेके पैरानॉइड हैं। बाइंग स्ट्रैटेजी में एक और चीज़ इंपॉर्टेंट होती है कि आप एज एन इन्वेस्टर कौन हो। यू कैन बी समवन जो अभी अभी इन्वेस्ट करना स्टार्ट करा है, आप स्टूडेंट हो या आपकी जस्ट सैलरी आनी स्टार्ट हुई है, और यू कैन बी पीपल जो अभी एकदम end of their investing journey है, जिन लोगों को अब बस अपनी पेंशन का इंतज़ार है, वो रिटायर होने वाले हैं। तो जितना मेरी ऑडियंस मुझे पता है is generally in the starting side, तो 20 साल की एज वाले जो लोग हैं उन लोगों के पास अभी पूरी ज़िंदगी बची है एंड वो bear market में इन्वेस्ट करके although they will have a lot of losses right now, लेकिन वो काफ़ी सारी नई चीज़ें सीख रहे होंगे। एंड दैट इज़ वाई हमारे चैनल का कंटेंट भी इस तरीके से डिज़ाइंड है कि आप अगर bear market में पैसे लूज़ भी कर रहे हो तो आप यहाँ पे कुछ नया सीख के ही करो। अब ये तो कुछ टिप्स थी जो आपकी करंट स्ट्रैटेजी को रिफाइन कर सकती है, लेकिन एग्जैक्ट इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी है क्या? तो इसके चार पॉइंट्स हैं। सबसे पहला पॉइंट इसमें आता है कि do not time the market. अगर आप बॉटम प्रेडिक्ट करने की सोच रहे हो कि यार bitcoin सोलह हज़ार डॉलर कहा है किसी ने तो मैं सोलह हज़ार डॉलर पे ही बाय करूंगा, तो that is going to be very very wrong. हो सकता है bitcoin बीस हज़ार डॉलर से ही वापस ऑल टाइम हाई बनाने निकल जाए, हो सकता है कि वो बीस हज़ार से तीस हज़ार के बीच में ही अगले डेढ़ दो साल बिताए, उसके बाद ऑल टाइम हाई पे चले जाए। तो आप सोलह हज़ार डॉलर का ही वेट करते रहोगे। So do not try to time the market, have a strategy, अपना डी सी ए टाइम टेबल बनाओ और उसको फॉलो करो। अनदर टिप इज़ कि डाइवर्सिफाई योर इन्वेस्टमेंट। अगर आपको लगता होगा कि यार crypto jargon तो यार crypto jargon है तो सारा पैसा वो क्रिप्टो पे ही लगाता होगा, पर ऐसा नहीं है। Only thirty percent of my total investments is in crypto, बाकी सेवेंटी परसेंट मैं भी stock, bonds, gold, real estate इन जगहों पे करता हूँ, क्योंकि डाइवर्सिफाई करना is always a good idea. ऐसा भी हो सकता है कि कल को क्रिप्टो मार्केट डाउन ही रहे लेकिन स्टॉक मार्केट्स ऊपर चले जाएं, या रियल एस्टेट का मार्केट गिर जाए बट गोल्ड का मार्केट ऊपर चला जाए। तो डाइवर्सिफाई हमेशा करके रखो ताकि अगर कोई एक भी इंडस्ट्री ऊपर जा रही हो तो आप वहाँ पे प्रॉफिट बुक करके जो इंडस्ट्री इस टाइम पे नीचे है वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढ पाओ। नेक्स्ट स्टेप इज़ कि आप लॉन्ग टर्म माइंडसेट से घुसो मार्केट में। इस टाइम पे मार्केट बहुत डाउन है एंड नवंबर से लेके अब तक मार्केट डाउन ही जा रहा है, पर जो लोग एक्सटेंसिवली स्टडी कर चुके हैं बेयर मार्केट्स को या फिर ऑलरेडी एक्सपीरियंस कर चुके हैं इन मार्केट्स को, तो उनको पता है कि लॉन्ग टर्म माइंडसेट आपको रखना ही चाहिए। फॉर एग्जाम्पल वॉरेन बफे ने रिसेंटली फोर्टी बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट्स करी हैं in the industries he believes in, and वहाँ पे आप देख रहे हो कि अभी भी मार्केट डाउन जा रहा है, वहाँ पे भी मार्केट नीचे जा रहा है। And even big investors on YouTube like Akshay Srivastava is investing fifty sixty lakh rupees on his life. उनका टाइम होराइजन और आपका टाइम होराइजन वाला माइंडसेट काफ़ी डिफरेंट है। वो यहाँ पे तीन चार साल के लिए नहीं, वो दस पंद्रह साल के माइंडसेट से घुसे हैं। एंड उसी तरीके से आपको भी अपना माइंडसेट चेंज करना है। आप जो चीज़ें इन्वेस्ट कर रहे हो वो आपका एक्स्ट्रा मनी है, उनको आप वैसे भी यूज़ नहीं करने वाले थे, तो आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म में पैनिक होके अपना कूल माइंडसेट लूज मत करो। And now the final point is do not take risk. अब रिस्क मत लो से क्या मतलब है, क्या इन्वेस्ट ही मत करो? रिस्क मत लो से मतलब है कि आप इस टाइम पे Shiba Inu, Doge coin, baby Doge, इन टाइप के कॉइन्स जो हैं बहुत ही रिस्की होते हैं। I know they can give you like seventy eighty percent returns और they can even you know double triple चार गुना योर मनी, बट यहाँ पे उनका रिस्क आप भूल जाते हो। बेयर मार्केट्स में सर्वाइवल बहुत मुश्किल होता है, even the stock market companies go bankrupt, तो ये कॉइन्स कुछ भी नहीं है। तो don't take any unnecessary risk. अगर आप एक अच्छी जगह पे इन्वेस्ट करते हो तो आपको पता है कि आपको रिटर्न्स मिलेंगे एंड, एंड यहाँ से अगर दो साल बाद बुल मार्केट आ जाता है तो आपके पास सफिशिएंट प्रॉफिट होगा, सफिशिएंट कैश होगा, जिससे आप इन रिस्की जगहों पे बेट कर सकते हो, क्योंकि उस बुल मार्केट में भी सात आठ गुना आपको वो प्रॉफिट दे देंगे वर्सेस अगर आप अभी रिस्क लो। तो these were the strategies that are discussed by big investors जिन्होंने अच्छा पैसा बनाया है almost in every bear market. काफी टाइम लगा है ये रिसर्च करने में, तो make sure to share this video and like the video अगर आपको अच्छी लगी हो। ऑल्सो सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर आप नए हैं यहाँ पे। इन सब का रिटर्न वर्जन अगर आपको चाहिए तो आपको हमारे न्यूज़ लेटर में मिल जाएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So make sure to subscribe to that. That is it for this video guys. Thank you for watching. I will see you in the next one.
Yeah, uh, yeah, no बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ जैसे।